चेहरे पर चोटों के निशान, उलझे हुए बाल, बेतरतीब दाढ़ी, फटे हुए वस्त्र, मजबूत शरीर। और जब ऐसा होता है ना, तब आंखों में तेज होता है। चौखट को लांघने की कोशिश करो तो पता चलेगा कि कितनी स्वतंत्रता है। ऐरी गहरी चीजों को भाव नहीं देना, ऐरे गैरों को मुंह नहीं लगाना। प्रेम अगर होगा ना सचमुच तो वो एक चुनौती की तरह होता है, एक ललकार की तरह होता है, लोरी की तरह नहीं होता। शामियाने की कुर्सी और सिंहासन में अंतर होता है। सिंहासन शर्त रखता है, मुझ पर सिर्फ राजा बैठेगा। उनके तो चेहरे पे गर्जना है। ऐसे थोड़ी कि उन्होंने तिनका दिखा दिया होगा तो रावण पीछे हट गया। रावण तिनके से तो नहीं पीछे हटने वाला था। तेज कुछ ऐसा था कि थर्रा गया था रावण, पीछे हटा था। जो असली बात हुई होगी वो समझो। आप स्वतंत्र हो ये आपको पता ही कैसे चलेगा? आपको कैसे पता चलेगा आप स्वतंत्र हो?
जब
आपका दिल कितना स्वतंत्र है बीमारी से, उसके लिए एक चीज कराते हैं, उसको बोलते हैं स्ट्रेस ईसीजी। स्ट्रेस आता है तभी तो पता चलता है कि हाल क्या है। आप कुछ स्ट्रेस ही नहीं ला रहे हो जीवन में तो आपको पता क्या चलेगा आपका हाल क्या है। बहुत सारे लोग सिर्फ इसलिए मरते हैं क्योंकि उनकी ज़िंदगी में कोई स्ट्रेसफुल फिजिकल एक्टिविटी होती ही नहीं है, तो उनको भीतरी बीमारियां लगी होती हैं, वो एकदम लास्ट स्टेज तक पहुंच जाती हैं। लेकिन आप अपने शरीर से काम ही बस 10% कैपेसिटी का ले रहे हो, तो अगर बीमारी ने आपकी 80% भी कैपेसिटी खा ली है तो आपका शरीर तो काम करता रहेगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। आप बात समझ रहे हो? लेकिन जो अपने शरीर से 80% काम ले रहा हो उसको बीमारी का तुरंत पता चल जाता है। नहीं तो हो सकता है आपको फेफड़ों का कैंसर हो और आपको बिल्कुल अंत में आके पता चले, क्योंकि सांस तो आपकी चल रही थी, चल रही थी, चल रही थी, सांस रुकनी तब शुरू हुई जब फेफड़ा पूरा जा चुका था। लेकिन अगर आप रोज सुबह दौड़ते थे 5 किलोमीटर तो फेफड़ों का कैंसर तुरंत पकड़ में आ जाएगा, एकदम शुरू में ही पकड़ में आ जाएगा, क्योंकि वो दौड़ने में बाधा देने लगेगा। आप कितने स्वतंत्र हो, स्वतंत्र से मैं यहाँ पर स्वास्थ्य को, स्वस्थ होने को समानार्थी ले रहा हूँ। आप कितने स्वतंत्र हो पता तो तब चलेगा ना जब आप बेड़ियों को चुनौती दोगे। जो चुनौती नहीं दे रहा उसे पता क्या। मैंने एक बार कहा था, अपनी मर्जी से चल रहे हो तो रुक कर दिखाओ। आपके चलने में स्वतंत्रता कितनी है अभी पता चल जाएगा, रुक कर दिखा दीजिए।
कुछ जरा अलग तो करो, जिंदगी में कुछ लेकर के तो आओ जिसमें कुछ प्रयोग हो, परीक्षण हो, बात को घिसा जाए। नहीं तो अपने आप को ये भ्रम दिए रहना कि हम तो स्वतंत्र हैं, बहुत आसान है। जेल में कैदी है, वो भी अगर जेल के सब नियमों का पालन कर रहा है तो स्वतंत्र ही तो है। कौन उसको रोकने टोकने आता है? बल्कि अच्छे व्यवहार के लिए बहुत कैदियों को तो प्रशंसा मिल जाती है। जेल का कैदी भी बहुत स्वतंत्र अपने आप को मान सकता है अगर वो सब कुछ वही करे जो जेल वाले चाहते हैं। आपको कैसे पता आप स्वतंत्र हो? कभी कुछ नियम कायदे तोड़ के भी तो दिखाओ। जब तोड़ने लगोगे बेटा तो पता चलेगा कि ये तो हम्म, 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 ये तो स्वतंत्रता कहीं थी ही नहीं। हम उतने ही स्वतंत्र हैं जितना खूंटे से बंधी हुई गाय अपने दायरे के भीतर वो पूरी स्वतंत्र है। यहाँ जाओ, देखो, आप ये लो, आप यहाँ बैठो, ये है उसकी चार दीवारी गाय की। हम्म, और गाय पूछे नहीं आई फ्रीडम, तो गाय को बोला गया फ्रीडम का मतलब है आप यहाँ भी बैठ सकते हो, आप यहाँ बैठ सकते हो, आप यहाँ भी बैठ सकते हो, आप यहाँ भी। इसीलिए शब्द होता है बियॉन्ड। गाय पूछी can I go beyond this, एक पड़ा पट्ट से। इसके भीतर तो पूरी स्वतंत्रता है, ये करो कि ये करो कि ये करो कि ये करो। अरे ये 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 इनको कभी चुनौती दे के देखो तो पता चलेगा कि मामला कितना स्वतंत्र है। विशेषकर महिलाओं के लिए मैं हेनरिक इब्सन का डॉल्स हाउस इसीलिए बोलता हूँ पढ़ने को। जब तक आप अपने दायरे के भीतर हैं आप ऐसे ही रहोगे जैसे आप वाह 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 बहुत बढ़िया आज़ाद भी हैं और एप्पल ऑफ एवरीबडीज आई, ये बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। जिस दिन थोड़ा वो चौखट को लांघने की कोशिश करो तो पता चलेगा कि कितनी स्वतंत्रता है। चिड़िया भी पिंजड़े के भीतर पर फड़फड़ाने के लिए स्वतंत्र होती है भाई। बियॉन्ड ये शब्द है, बियॉन्ड, अतीत, आगे आगे, सबसे सुंदर शब्द है ये बियॉन्ड। बियॉन्ड। कुछ दिखे पूछो व्हाट्स, इसी से प्यार होना चाहिए। कुछ सामने आए, जितना अच्छा हो वो, उससे पूछो इससे और अच्छा क्या है। यही आत्मा की तलाश है। आत्मा की तलाश का मतलब ही होता है जो सामने है उस पर नहीं अटकना है। पूछो इससे और अच्छा क्या है। This is good, now what lies beyond this.
फिर से बोल रहा हूं, अध्यात्म का हमारे सामने जो संस्करण लाया गया है ना, वो बड़ा दूषित है। कुछ बातें जो हमें बोल दी जाती हैं, उदाहरण के लिए एक्सेप्ट what is, ये सब अध्यात्म के बिल्कुल विपरीत बातें हैं। अध्यात्म का तो मतलब ही होता है कि नेवर नेवर एक्सेप्ट, क्योंकि जो है वो तो आपको पता है ना, आपकी ही दूषित अवस्था की छाया मात्र है। आपने उसको अगर स्वीकार कर लिया तो माने अपने दूषित हालत को स्वीकार कर लिया। नहीं, निरंतर नकार, नकार हो ही नहीं सकता अगर जो सामने है जैसी अपनी स्थिति है उसको ही स्वीकार कर लिया तो। ऋषि सब स्वीकार कर लेते तो नेति नेति कौन करने आता? फिर तो कहते जो है वही ठीक, काहे नेति नेति काटना काहे के लिए। Accept things as they are, love me as I am. नहीं, एकदम नहीं। पर वो सब मुहावरे चलन में हैं, इसकी वजह है वो सुविधा देते हैं, वो तामसिक हैं, वो आपको सहूलियत देते हैं कि जहाँ पड़े हो वहीं पड़े रहो। सुअर के लिए बहुत अच्छा है ना, accept things as they are. सुअर कीचड़ में पड़ा हुआ है, अब उसको बोलोगे सफाई कर तो कितनी मेहनत करे बेचारा। तो वो कहीं से गया और आध्यात्मिक सूत्र सीख कर आया है, क्या? Accept life as it is. और लाइफ एज इट इज बढ़िया एकदम, टॉप का गटर। और कैसी होती है जिंदगी? एज इट इज कैसी है जिंदगी? टॉप का गटर है और क्या है। लेकिन ये आधुनिक अध्यात्म यही है पूरा, acceptance, unconditional acceptance, unconditional love. Unconditional love माने क्या? कि वहां पे मल में सुअर पड़ा है, उसको जाकर बेशर्त प्रेम करने लगूं और फिर कहूं कि मुझे सत्य से भी प्रेम है, तो सत्य और सुअर तो एक ही हो गए फिर। या तो सत्य से कर लो प्रेम या गू में लौटते सुअर से कर लो, दोनों से एक ही सांस में एक बराबर तो प्रेम नहीं कर पाओगे, ये कर लोगे तो ये क्या होता है? अनकंडीशनल लव क्या होता है? कंडीशन तो होनी चाहिए। बहुत सस्ता प्रेम होगा जो शर्तें नहीं रखता।
वो प्रेम नहीं है, कुर्सी है, कोई भी आके बैठ जाए। शर्तें होनी चाहिए ना। शामियाने की कुर्सी और सिंहासन में अंतर होता है। सिंहासन शर्त रखता है, मुझ पर सिर्फ राजा बैठेगा, और प्लेटफॉर्म की कुर्सी, रेलवे प्लेटफॉर्म, वो कोई शर्त नहीं रखती। शर्त तो होनी चाहिए, नहीं तो राजा फिर कभी जीवन में आएगा भी नहीं आपके। राजा सिंहासन पर ही मिलता है ना, प्लेटफॉर्म वाली कुर्सी पर तो मिलता भी नहीं। जो शर्त नहीं रखेगा उसको फिर वही मिलेगा, जनरल प्लेटफॉर्म, कोई भी आके बैठता रहेगा। थोड़ा जीवन में ना ठसक होनी चाहिए, एक्सक्लूसिविटी, एक शान। ऐरी गहरी चीजों को भाव नहीं देना, ऐरे गैरों को मुंह नहीं लगाना। तू क्यों है ऐरा गहरा? मैं तेरा अपमान नहीं कर रहा हूं, मैं तुझे प्रेरणा दे रहा हूं, क्योंकि मुझे पता है तू भी वही संभावना रखता है जो किसी ऊंचे से ऊंचे व्यक्ति में है। तू अपनी संभावना क्यों नहीं साकार कर रहा? और जिस दिन तक तू अपनी संभावना नहीं साकार करता, उस दिन तक मैं तुझे नहीं स्वीकार करता। शर्त रखने का मतलब यह नहीं है मैं किसी को नीचा घोषित कर रहा हूं। शर्त रखने का मतलब यह कि मैं उसे बता रहा हूं कि तू जो हो सकता है तू उससे बहुत नीचे चल रहा है, मैं चाहता हूं तू ऊपर उठे, इसलिए शर्त रख रहा हूं। कुछ भी नहीं है। दूसरे को बेशर्त स्वीकार करने से पहले, चाहे अपनी स्थितियों को बेशर्त स्वीकार करने में हमारा स्वार्थ है क्या? उसको बोलेंगे कि तू बदल, तो हमें भी तो बदलना पड़ेगा ना। तू बदल ना मैं बदलूं, तू वहां लौट मैं यहां लौटूं। दोनों ने एक दूसरे को अनकंडीशनली एक्सेप्ट कर रखा है। प्रेम अगर होगा ना सचमुच, तो वो एक चुनौती की तरह होता है, एक ललकार की तरह होता है, लोरी की तरह नहीं होता। हमारा प्रेम नशीली लोरी होता है, कोई जग रहा हो उसको भी सुला दे, और बड़े हम खुश होते हैं कि देखो क्या मीठी लोरी है, एकदम सो जाते हैं हम। प्रेम वो जो सोते हुए को उठा दे, क्या ललकार मारी उठ गए बिल्कुल। अब आया ना जिंदगी में प्रेम। पर ऐसा प्रेम बड़ा मुश्किल है, चाहिए किसको? सो रहे थे बिस्तर से गिर पड़े, ललकार मार दी, ललकार उधर से, चीत्कार इधर से। लोरी वाला ठीक रहता है, तुम गाओ मैं सो जाऊं, सुख सपनों में खो जाऊं। कुछ आ रही है बात समझ में?
या फालतू ही महान लोगों का उत्सव मनाना है, बिना खुद महान बने। ये कौन सा उत्सव है जिसमें हम बैठ जाते भेड़ बकरी चीटी चीटे की तरह और कहते हैं बस वो लोग महान थे। उन्हें कितना बुरा लगता हो। तुम मुझे महान बोल रहे हो, तुम क्या हो? जबकि तुम हो बिल्कुल वही सकते हो जो हम हुए, फिर तुम क्यों ऐसे बने बैठे हो? जब जीवन को चुनौती दिए बिना स्वयं को स्वतंत्र मान लिया जाता है तो वो अध्यात्म नहीं पलायन कहलाता है। पलायन में आप भोग नहीं रहे होते हो क्योंकि भोगने की आपकी औकात ही नहीं है। और अध्यात्म में आप में पूरी क्षमता होती है, जीवन की हर चुनौती से संघर्ष को आप तैयार हो, आप जीते हो, आप जीतते हो, और जीतने के बाद कहते हो नहीं भोगना। दोनों चीजों में बहुत अंतर है ना। एक इसलिए नहीं भोग रहा क्योंकि उसके भोगने की कभी बारी ही नहीं आई, और एक इसलिए नहीं भोग रहा क्योंकि उसे भोगने की जरूरत नहीं है। एक नहीं भोग रहा क्योंकि भोगने की पात्रता नहीं है, योग्यता नहीं है, और दूसरा नहीं भोग रहा क्योंकि उसे भोगने की जरूरत नहीं है। वो कह रहा है बाहर छह फुट की चीज है, भीतर साढ़े छह फुट की चीज है, काय को भोगूं? और अध्यात्म ने बहुत आकर्षित किया है ऐसों को, और वो बड़े खुश होते हैं, कहते हैं यहाँ पे त्याग वगैरह की बात होती है, यहाँ तो जिनके पास होता भी है उनका भी छुड़वा दिया जाता है, हमारे लिए सुविधा है, हमारे पास तो कुछ है ही नहीं, तो ये जगह हमारी है, सत्संग वगैरह में चलो बैठते हैं, ऐसे नहीं। विजेताओं का क्षेत्र है, अर्जुन और कृष्ण हैं तब गीता है। ये थोड़ी कि वहाँ इधर उधर के दो प्यादे खड़े हुए हैं, सर पे उल्टा कटोरा डाल के, एकदम ऐसे मरियल, एक पैंतीस किलो एक पैंतालीस किलो का, उनमें आपस में कभी गीता उठेगी? और इतनी देर ये लोग बात कर रहे थे कृष्ण अर्जुन, उतनी देर प्यादों ने भी कोई चुप तो बैठे नहीं होंगे। उतनी देर में हम यहाँ बात कर रहे हैं, उतनी देर में वहाँ पे गॉसिप शुरू हो गई है पीछे। वो प्यादों का काम यही है, गीता चल भी रही हो उनका अपना चलता है, रामायण कुछ और।
वो कर भी रहे होंगे बात तो क्या कर रहे होंगे? वही अपनी छोटी बात। अध्यात्म भी बड़े योद्धाओं के लिए होता है। बड़ी लड़ाई उठाइए तब जाकर के आप गीता को दिल से महसूस कर पाएंगे। जिंदगी में उतनी बड़ी अगर कोई लड़ाई नहीं है जितनी अर्जुन के सामने है, तो गीता आपको किसी दूसरे की बात लगेगी, किसी दूसरे के संदर्भ में किसी दूसरे से कही गई बात, फिर लगेगा ही नहीं कि ये मेरी तो जिंदगी और बात मुझसे ही तो कही जा रही है। समझ रहे हो? हम्म, हटेगा। हम्म, बताइए।
हम भूल कर बैठते हैं अ, संतों को, लाइक लाइक कबीर साहब वगैरह अ, जैसे संतों को देख करके हम भूल कर बैठते।
असल में आप देखते नहीं हो ना, आपके सामने कुछ चित्र रख दिए जाते हैं। हम्म, समाज ने संतों का चित्रण अपनी सुविधा और अपने स्वार्थ के हिसाब से करा है। हम्म, आप किसी दुकान में जाइएगा जहां मालिक सिख हो, वहां निश्चित रूप से गुरु नानक साहब का वहां पे चित्र लगा होगा और ये बहुत अच्छी बात है। पर आप उसमें देखिएगा कि आशीर्वाद की मुद्रा में उनका हाथ कैसे दिखाया है, उनका हाथ एकदम सुकोमल दिखाया है, जबकि नानक साहब ने जिंदगी भर क्या करा था? यात्राएं करी थी और यात्राओं से वापस आते थे तो क्या करते थे? खेती करते थे। किसान के हाथ देखिए कैसे होते हैं। लेकिन अगर हमने दिखा दिया कि ये आदमी कितना कर्मठ था, कितना जुझारू था, कितना मेहनती था, तो फिर हमें भी, तो हम उनका हाथ ऐसे दिखाते हैं जैसे बच्चे का कोमल सुकोमल हाथ हो।
आज दिवाली है, राम सीता की आप पुरानी प्रतिमाएँ देखिएगा या चित्र देखिएगा, वो ऐसे खड़े होते हैं जैसे जिन्होंने जिन्होंने चौदह साल जंगल में गुजारे हैं, उनकी खाल कैसी हो जाएगी, कैसी हो जाएगी, उनका पूरा शरीर कैसा होगा। पर आप देखिए चित्रण कैसा करते हैं। हमें कभी यह बताया ही नहीं जाता कि अध्यात्म का मतलब ही संघर्ष है। वहाँ ऐसा दिखाया जाता है जैसे ये लोग तो आराम कर रहे थे, ये तो आराम कर रहे थे। अरे भाई, चौदह साल जंगल में कितनी जगह तो चेहरे पर निशान पड़ गए होंगे, स्कार्स, वही जो सूरमा का पदक होते हैं, वो कभी दिखाए गए आज तक? हम्म, रंग गोरा रह जाएगा, और क्या गोरा गोरा रंग दिखा देते हैं। कपड़े ऐसे दिखाते हैं कि बस अभी अभी जा करके मॉल से निकाल करके पहने हैं। जो जंगल में भटक रहे हैं उनके वस्त्र कैसे होंगे, कभी दिखाए गए? तो हमें पता नहीं चलने पाता ना कि अध्यात्म का मतलब ही संघर्ष होता है। आपको दिखाया जाता कि देखिए सीता जी कैसे संघर्ष कर रही हैं, तो महिलाओं में भी कुछ संघर्ष का भाव आता। आपको सीता जी का संघर्ष कभी दिखाया ही नहीं जाता, आपको दिखाया जाता है सुकोमल बस खड़ी आशीर्वाद भर देने को। उनके तो चेहरे पे गर्जना है। ऐसे थोड़ी कि उन्होंने तिनका दिखा दिया होगा तो रावण पीछे हट गया। रावण तिनके से तो नहीं पीछे हटने वाला था। का तेज कुछ ऐसा था कि थर्रा गया था रावण, पीछे हटा था। जो असली बात हुई होगी वो समझो, कुछ बात रही होगी ना कि इतने दिन वहाँ पे रही और रावण हाथ नहीं लगाने पाया। तो चौदह बरस की वनवासिनी स्त्री है, उन्होंने तेज अपना जागृत करा है। वो तेज हमें कभी दिखाया जाता है? और तो और छोड़ दीजिए, कभी आप देखिएगा, आप बस कृष्ण अर्जुन लिख के आप अभी गूगल कर लीजिए, इमेज इमेजेस लिख दीजिए, उसमें अर्जुन ऐसे आते हैं माने हाथ हाथ उनके ऐसे ऐसे मुलायम मुलायम कि जैसे कोई रसोईया कि जिसने जिंदगी में कभी कड़ाही से ज्यादा वजनी कुछ उठाया ना हो।
और वहां उनकी प्रत्यंचा की टंकार, और कृष्ण उनको क्या बोल रहे, महाबाहो। और महाबाहो के बाहु देखिएगा जो हमारी प्रतिमाएं रहती हैं उनमें कैसे रहते हैं। ये हमें ये जानने ही नहीं दिया जाता कि ये मामला मजबूत लोगों का है, तो हमारी कमजोरी को ठिकाना मिल जाता है, हम हम छुपे रह जाते हैं। सबके चेहरे ऐसे ऐसे, हाँ, अब बस यही तो कर रहे थे जिंदगी में, तभी तो इतना कुछ कर पाए। अब बुद्ध बारह साल जब तक जिए तब तक भटकते रहे, लेकिन आपको दिखाया क्या जाएगा हमेशा कि बैठे हुए हैं, और बैठना तो छोड़ दो, लेटे हुए हैं। जैसे ही विष्णु की शेषनाग वाली मुद्रा दिखाई जाती है, बिल्कुल वैसे ही है कि बुद्ध भी ऐसे लेटे। अरे लेटने का कब मौका मिलता था? पर जिन लोगों की जिंदगी लेटे लेटे गुजर रही है वो यही देखना चाहते हैं कि बुद्ध भी लेटे हुए थे। कभी बुद्ध का संघर्ष दिखाया? कभी उस आदमी का तड़पता हुआ चेहरा दिखाया? और बुद्ध बहुत तड़पे थे, पर हमें बुद्ध का तड़पता चेहरा कभी दिखाया नहीं जाता। दिखाया जाता है? ये गड़बड़ है ना। हमें तो ये दिखाया जाता है तो बस शांति में थे, शांति में थे, शांति में थे, शांति वाले लोग थे। एक छवि पकड़ ली है शांत, और बस सब सब शांत वांत कुछ नहीं होता, बहुत मेहनत लगती है, जूझना पड़ता है, टूट जाते हो भीतर से, तब जा करके आत्मा उठती है। इतना नहीं होता है। और वो जो शांति वाली छवि बना ली है उससे सब बहुरूपियों का काम आसान हो गया। उनको पता है कि शांत अपने आप को दिखा दो तो संत कहला जाओगे, तो सब शांत होकर ऐसे बैठ जाते हैं और जाते महाराज महाराज महाराज। शांत, दूसरा स्थिर, ऐसे मेरे पीछे पड़े हुए हैं, बोलते हैं ये पांव क्यों हिलाते हैं बात करते वक्त, इससे पता चलता है कि इनका चित्त भी स्थिर नहीं है। कभी ना पांच घंटे बैठना तो पता चलेगा कि क्रैम्प्स आते हैं, पांव हिलाने पड़ते हैं, नहीं तो पांव वहीं पे जम जाएंगे। पर तुम झूठी छवियां पकड़कर बैठ गए हो, बिना कुछ बोले बिना कुछ करे भी पांच घंटे कहीं बैठ करके देख लो कि पूरा शरीर कैसे जाम होता है।
शरीर हिलाना पड़ता है जबरदस्ती ताकि चलता रहे। और ये एक दिन की बात नहीं है, जब महीने में 25 दिन बैठना पड़ता है ना, तो उसके बाद हड्डियां, मांसपेशियां, खासतौर पे अगर इन्फ्लेमेटरी डिजीज हो, सब जाम हो जाती हैं। अपर बॉडी तो फिर भी चलती है, ये चल रहे हैं, अब पाँव का क्या करें, तो पाँव चलाने भी पड़ते हैं। पर यह बात आपको कोई नहीं बताएगा कि बात करना भी एक संघर्ष है, कोई बताएगा नहीं ना। तो आपको तो ये बता दिया गया है, बस वो पालथी मार के बैठे हैं, <clears throat> लोटस पोज। काहे का लोटस? सच्चाई खुरदुरी होती है और सच्चाई की खुदराहट से ना हमारी खाल छिल जाएगी। तो हमें सच्चाई एकदम कोमल करके दिखा दी जाती है, क्योंकि हम देखना चाहते हैं वैसे ही। जहां देखो तुम अवतारों को वहां सफा चट, क्लीन शेवन। जंगल में कहां से मिलता था उनको उस तरह, और वो भी रोज रोज की एकदम साफ। सोच के देखो, पर बुद्धि का तो अध्यात्म में कोई स्थान होता ही नहीं ना। आपको उनकी असली शक्ल दिखा दी जाए तो अब सोचिए सचमुच कैसी होगी। उनके व्यक्तित्व के एक एक तत्व में उनके संघर्ष की गाथा होगी। चेहरे पर चोटों के निशान, उलझे हुए बाल, बेतरतीब दाढ़ी, फटे हुए वस्त्र, मजबूत शरीर। और जब ऐसा होता है ना, तब आंखों में तेज होता है। वो सब हमें दिखाया नहीं जाता, तो हम भी कोमल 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 बन के घूम रहे हैं। मैं तो कहता हूं, वो जब खुद बोल रहे हैं, सब जग जलता देख के दिया हुआ कबीर उदास और दिया कबीरा रो। अरे कभी उनको रोते हुए भी तो दिखा दो ना, नहीं दिखाते। और वो बहुत रोते थे, मुझे पता है। क्यों नहीं दिखाते उनको रोते हुए? क्योंकि उनकी रोती हुई शक्ल हमारे सुख में डूबी हुई शक्ल पर तमाचा हो जाएगी। वो आदमी रो रहा है और तुम ठहाके मार रहे हो, यही तुम्हारी जिंदगी है। तुमसे बर्दाश्त नहीं होगी उनकी रोती हुई शक्ल, तो तुम उनकी शक्ल ऐसे दिखाते हो कि वो तो शांत बैठे हैं। बिल्कुल शांत नहीं बैठते, अध्यात्म बहुत रुलाता है। सच्ची जिंदगी जीना माने टूटना।
है ना, आग का दरिया डूब के जाना, आग का दरिया हो ना हो, अपने आंसुओं का दरिया जरूर होता है। वो सब कभी नहीं बताया जाता। बोल देंगे वो तो भगवान थे तो उनके पास दिव्य शक्ति थी तो उन्होंने एक पल में भस्म कर दिया। मेहनत करते हैं, एक पल में कुछ नहीं हो जाता। वो मेहनत हम मानना नहीं चाहते कि की गई तो हम कह देते हैं भगवान थे, दिव्य शक्ति थी, एक पल में भस्म कर दिया। अगर भस्म किया तो बहुत मेहनत करके किया, दिव्य शक्ति से कुछ नहीं भस्म कर दिया। हम उस मेहनत के तथ्य को बिल्कुल अस्वीकार कर देना चाहते हैं। उन मान लिया उन्होंने मेहनत करी थी तो हमें भी करनी पड़ेगी ना। तो तब ये मान लो कि वो तो बस उन्होंने अभिमंत्रित बाण चलाया और मार दिया तो मर गया वो। हमें हमारे ज्ञानियों का, ऋषियों का कराहता हुआ चेहरा चाहिए, ललकारता हुआ चेहरा चाहिए, टूटता हुआ चेहरा चाहिए। और हम देखना चाहते हैं कि जब सब कुछ टूट रहा हो तब भी वो कौन सी चीज़ है जो भीतर जुड़ी हुई रहती है, उसी को आत्मा कहते हैं।